नमस्कार दोस्तों, कल बैंगलोर सेवन रेस कार्ड है तीन तारीख को। हम लोग आज का सिलेक्शन देख लेते हैं। वीडियो आपको आज पूरा देखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। कुछ चीज़ें आपके फ़ायदे की मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट हम अपना सिलेक्शन देख लेते हैं। फर्स्ट रेस जो है टू थर्टी का है, चौदह सौ मीटर का है। और पहली रेस में हमारी जो फर्स्ट Choice है हॉर्स नंबर नाइन, और इसके बाद इसमें सेकेंड Choice है हॉर्स नंबर सेवन। नाइन और सेवन है। हम सेकेंड रेस की तरफ चलते हैं। सेकेंड रेस का जो टाइमिंग है तीन बजे से है, बारह सौ मीटर का है। सेकेंड रेस में मेरी जो फर्स्ट Choice है हॉर्स नंबर टू, और इसमें सेकेंड Choice है हॉर्स नंबर एट। टू और एट है। हम थर्ड रेस की तरफ चलते हैं। थर्ड रेस का जो टाइमिंग है थ्री थर्टी का है, चौदह सौ मीटर का रेस है। और थर्ड रेस में मेरी जो फर्स्ट Choice है हॉर्स नंबर एट और सेकेंड Choice है हॉर्स नंबर टू। इसमें भी सेम वन और टू और थ्री रेस में सेम एट और टू, एट और टू। दोस्तों ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर पूरे दिन में आपको मिनिमम थ्री गुड टिप चाहिए तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा आज भी रिजल्ट रहा है। हम फोर्थ रेस की तरफ चलते हैं। फोर्थ रेस का जो टाइमिंग है चार बजे से है और ये बारह सौ मीटर का रेस है। फोर्थ रेस में आप लोग ध्यान रखना कि वन टू की प्लेस रहेगी। फोर्थ रेस में जो फर्स्ट Choice है horse number one universal choice रहेगी, ठीक है ना। और सेकेंड Choice जो रहेगी हॉर्स नंबर सेवन, तो वन और सेवन है। हम फिफ्थ रेस की तरफ चलते हैं। फिफ्थ रेस फोर थर्टी का है, बारह सौ मीटर का रेस है। और फिफ्थ रेस में हमारी जो Choice रहेगी इसमें horse number nine first choice और horse number six second choice. Nine और सिक्स। हम सिक्स रेस की तरफ चलते हैं। सिक्स रेस का जो टाइमिंग है पाँच बजे से सोलह सौ मीटर का है। सिक्स रेस में मेरी जो फर्स्ट Choice रहेगी हॉर्स नंबर थ्री और सेकेंड Choice रहेगी हॉर्स नंबर टू। यहाँ पे आपको एक ध्यान रखना है कि सिर्फ सात घोड़े भाग रहे हैं, वन टू की प्लेस रहेगी। घोड़े का नाम आप देख लीजिए, हॉर्स नंबर एक इसमें विड्रॉ हो चुका है, ठीक है। तो हम सेवेंथ रेस की तरफ चलते हैं जो कि कल का लास्ट रेस रहेगा। सेवेंथ जो फाइव थर्टी का है, बारह सौ मीटर का है। और इसमें हमारी जो फर्स्ट Choice है हॉर्स नंबर सिक्स और उसके बाद में second choice horse number eight, six और एट है। अब हम आते हैं इंपॉर्टेंट डिस्कशन डिस्कशन पे। आज का video आप लोग देख सकते हैं। मैंने आज के video में आपको बोला था कि आप लोगों को अगर हैंडीकैपिंग सीखना है तो ये परफेक्ट टाइम है। Video आप स्किप मत करना, आगे पूरा आप देखना। आप देख सकते हैं आज के video में मैंने फर्स्ट Choice वन और एट दिया था, वन सवा दो दो में जीता, ठीक है ना। ऐसे ही घोड़े आप लोग कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं ये इस कोर्स में मैं आपको सिखाने वाला हूँ। बहुत ही नॉर्मल चार्ज रहेगा। आप अदर जगह पे देखेंगे तो पचास पचास साठ साठ हज़ार रुपये लोग चार्ज करते हैं। मैं आपको एकदम नॉर्मल चार्ज में सिखा दूंगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में देख सकते हैं सेकंड और फोर्थ रेस बस फ्लॉप गया। थर्ड रेस में मैंने थ्री और टू दिया था, टू जीता इसमें, ये भी पौने तीन तीन का ऑड्स था। और उसके बाद में फिफ्थ रेस में सात और एक दिया था, ये भी सवा सवा में जीता है। सिक्स रेस में एक दिया था मैंने, एक और दो, ये भी जीता है। और लास्ट रेस में फोर और एट दिया था, फोर थर्ड हो गया, ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छा रहा वीडियो में भी। अगर इसी तरह से आप भी चाहते हैं कि हम किसी के पीछे पीछे ना जाएं और ये आ, इतना पैसा आप लोग लगाते हैं तो कैसे वो घोड़ा, इस कोर्स में मैं आपको बहुत चीज़ें सिखाऊंगा, ठीक है ना, कि आज अगर बारह सौ मीटर की का डिस्टेंस है और इसमें अगर दस घोड़े हैं तो कौन सा घोड़ा बारह सौ मीटर जा सकता है। बहुत सारी चीज़ें इसमें आप मैं आपको सिखाने वाला हूँ। डिटेल जानकारी आपको कोर्स में मिल जाएगी। इंटरेस्टेड है तो आप लोग मैसेज करें। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें। Thanks for watching.